आज हम बनाएंगे क्रिस्पी चीज़ आलू डोनट यानी पोटैटो डोनट। इसके लिए मैंने आधा किलो आलू लिए थे, उन्हें मैंने बॉईल कर दिया था और उसे हल्का ठंडा होने दिया। उसके बाद मैंने एक बाउल में इन आलूओं को अच्छे से मैश कर दिया है। आलूओं को अच्छे से मैश कर देना, एक भी गठान नहीं होनी चाहिए। उसके बाद मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाला था और आधी छोटी चम्मच काली मरी यानी ब्लैक पेपर पाउडर डाला है। नमक और काली मरी तीनों को अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। उसके बाद मैंने इसमें दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है और उसे भी अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। आलू और कॉर्नफ्लावर को आपको अच्छे से मिक्स करना है। मैंने इसे लगभग एक मिनट तक अच्छे से मिक्स किया था ताकि हमारे पोटैटो डोनट अच्छे से बने, इसलिए मैंने इसे एक मिनट तक अच्छे से इस तरीके से मसल मसल के अच्छे से इसको गूंद लिया था। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से। अब मैंने उसे साइड में रख दिया है और उसे ढक दिया है। इसके बाद मैंने एक प्याज लिया था जिसका मैंने छिलका निकाल दिया और उसे डेढ़ इंच जितना आपको गोल काटना है ताकि हम इसकी रिंग्स निकाल सके, इसलिए ये मैंने एक प्याज लिया और उसकी रिंग्स निकाल रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से ये सारी रिंग्स आपको निकालनी है और उसे एक साइड में रखना है इस तरीके से। ये देखिए ये मैंने सारी रिंग्स निकाल ली हैं और इसे एक साइड में रखा है। अब मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, उसकी मैं इस तरीके से कटिंग कर रही हूँ। ये देखिए ये इस तरीके से कट किया है मैंने। ये मैंने मोज़रेला चीज़ यूज़ किया है, आप इसकी जगह प्रोसेस चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने एक कटोरे में चार बड़े चम्मच, चार से पाँच बड़े चम्मच मैंने मैदा लिया था और ये मैंने दूसरा कटोरा लिया है, उसमें मैंने तीन बड़े चम्मच मैदा डाला है और तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है। यानी मैदा और कॉर्नफ्लावर मैंने दोनों इक्वल डाले हैं। तीन बड़े चम्मच अगर मैंने मैदा लिया है तो तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है। उसके बाद मैंने इसमें नमक डाला है स्वाद अनुसार और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालूंगी और इसे एक स्लरी बना दूंगी, यानी एक पेस्ट बना दूंगी। पानी आपको एक साथ नहीं डालना है, पानी आपको थोड़ा थोड़ा करके डालना है और पेस्ट भी आपको एकदम पतला नहीं बनाना है, पेस्ट आपको थोड़ा सा गाढ़ा रखना है ताकि वो हमारे जब हम डोनट बनाएं तो वो डोनट पर ये पेस्ट हमारा अच्छे से कोट हो जाए। ये देखिए इस तरीके का पेस्ट आपको बनाना है। और ये मैंने एक कप जितना ब्रेड क्रम्स लिया है, ब्रेड का मैंने चूरा कर दिया था मिक्सी में और ये हमारे क्रम्स तैयार हो गए। और ये मैंने देखिए रिंग जो बनाई थी, यानी रिंग्स जो काटी थी प्याज की, उसमें मैंने ये जो चीज़ कट किया था मोज़रेला चीज़, उसको मैं रिंग में यानी कि प्याज पर अच्छे से लगा रही हूँ। ये देखिए थोड़ा सा मैं इसको दबा रही हूँ, प्रेस कर रही हूँ ताकि चीज़ हमारा अच्छे से प्याज पर चिपक जाए। इस तरीके से बाकी की रिंग्स भी हमें तैयार कर देनी है। ये देखिए मैंने सारी रिंग्स तैयार कर ली हैं।
अब मैंने जो आलू जो मैंने साइड में रखा था, उसे मैं हल्का सा इस तरीके से मसल रही हूँ ताकि मैं इसका अब इसमें शेप दे पाऊँ। ये देखिए, ये मैं इसका एक शेप दे रही हूँ इसे लंबा करके और फिर मैं उसे प्याज में यानी चीज़ पर अच्छे से देखिए, ये देखिए बीच में मैं इसे लगा रही हूँ और इसे एक शेप देती जा रही हूँ और इसे दबाती भी जा रही हूँ हल्का हल्का ताकि चीज़ और ऑनियन हमारा अच्छे से चारों तरफ़ से एकदम कवर हो जाए और ये एक डोनट का शेप लेना शुरू कर दे। ये देखिए, ये इस तरीके से आपको आलू थोड़ा थोड़ा लेना है और उसे मसल कर हल्का सा इस तरीके से शेप देना है और आलू को इस तरीके से शेप देते हुए ऑनियन और चीज़ को पूरी तरीके से आपको ढक देना है। यानी ये देखिए, ये इस तरीके से ढक कर आपको इसे हल्का सा दबाना है और इस तरीके से शेप देता जाना है, डोनट का शेप देना है आपको। इसी तरीके से पीछे भी आपको इसी तरीके से कवर करना है। चीज़ और ऑनियन को आपको पूरी तरीके से आलू में कवर कर देना है और उसे एक डोनट का शेप देना है। इसी तरीके से आपको बाकी के ऑनियंस को भी इसी तरीके से आलू में शेप देना है और एक डोनट तैयार करना है, जिससे हम जब इसे डीप फ्राई करें तो ये क्रिस्पी, एकदम क्रंची और क्रिस्पी डोनट बनकर तैयार हो जाए हमारे। ये देखिए, ये मैंने एक डोनट बना दिया है। इसी तरीके से आपको बाकी के सारे डोनट भी बना लेने हैं। ये एकदम आराम से करना है और अच्छे से कोट करना है आपको। ये देखिए, ये इस तरीके से सारे डोनट आपको बना देने हैं। ये देखिए, पोटैटो डोनट हमारे बनकर एकदम तैयार है। अब मैंने जो बाउल में पेस्ट लिया था, जो मैंने मैदा लिया था और जो मैंने ब्रेड क्रम्स लिए थे, वो तीनों मैंने ये रखे हैं। अब मैंने इसे एक डोनट को मैंने मैदे में डाला और उसे चारों तरफ़ अच्छे से कोट किया, यानी मैदे में अच्छे से आपको डोनट को कोट करना है। उसके बाद मैंने जो स्लरी बनाई थी उसमें मैंने उसे अच्छे से कोट किया। उसके बाद मैंने उसे ब्रेड क्रम्स में डाल दिया और आपको उस ब्रेड क्रम्स को चारों तरफ़, डोनट के चारों तरफ़ आपको ब्रेड क्रम्स को अच्छे से लगाना है। ब्रेड क्रम्स को आपको चारों तरफ़ अच्छे से कोट करना है। ये देखिए इस तरीके से, ये इस तरीके से चारों तरफ़ कोट कर लीजिएगा। ये देखिए, ये हमारा एकदम बनकर तैयार है डोनट। इसी तरीके से बाकी के डोनट भी आपको बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये देखिए मैंने सारे डोनट्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब मैं इन्हें डीप फ्राई करूँगी। इसके लिए मैंने पहले से ही तेल गरम करने रख दिया था और मैंने ये देखिए एक डोनट डाल दिया है। ये डोनट मैंने डाला है लेकिन तुरंत मैंने इसे नहीं हिलाया है। इसे एक आध मिनट तक आपको पकने देना है, उसके बाद ही इसको इस तरीके से पलटना है। गैस की आँच आपको मीडियम फ्लेम पर रखनी है और डोनट को दोनों बाजू तक गोल्डन ब्राउन होने तक आपको पकने देना है। ये देखिए हमारा डोनट बनकर एकदम तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए, ये हमारे Crispy Cheesy Potato Donut बनकर एकदम तैयार है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा और ज़रूर टेस्ट कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।